नमस्कार दोस्तों, भारत और इंग्लैंड के खिलाफ खेले जा रहे 5 टेस्ट मैचों की सीरीज का पहला टेस्ट मैच बुरी तरह से हारने के बाद कोच राहुल द्रविड़ ने शुभमन गिल, केएस भरत और अक्षर पटेल को बाहर का रास्ता दिखा दिया है। तो वहीं रजत पाटीदार, ध्रुव जुरेल और कुलदीप यादव जैसे युवा खिलाड़ियों को खेलने का मौका दिया है। तो चलिए दोस्तों, बिना टाइम गंवाए आपको भारतीय प्लेइंग 11 के बारे में बता देता हूं।
लेकिन
फाइनल प्लेइंग 11 बताने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को पूरा ध्यान से शुरू से एंड तक जरूर देखना और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करना और इस वीडियो को दिल से एक लाइक जरूर करना। तो चलिए दोस्तों, फटाफट कंफर्म प्लेइंग 11 बता देता हूं। अगर ओपनिंग की बात करें तो कप्तान रोहित शर्मा के साथ यशस्वी जायसवाल पारी की शुरुआत करते हुए नजर आएंगे और ये दोनों बल्लेबाज टेस्ट मैच में T20 की स्टाइल में ताबड़तोड़ करते हुए चौके छक्कों की झड़ी लगा देते हैं। तो देखने वाली बात यह है कि इनका प्रदर्शन कैसा रहता है इस मैच में। और वहीं तीसरे नंबर पर बात करें तो रजत पाटीदार को डेब्यू करने का मौका मिलेगा और यह एक बहुत ही खतरनाक बल्लेबाज है, बहुत ही तेजी से रन बनाने की क्षमता रखते हैं। तो अब देखना होगा इनका प्रदर्शन कैसा रहता है। और चौथे नंबर पर एक बार फिर से केएल राहुल को खेलते हुए देख सकते हैं और केएल राहुल काफी धमाकेदार पारी खेलने कुवत रखते हैं और बहुत तेजी से बैटिंग करते हुए चौके छक्कों की बारिश कर देते हैं। तो वहीं पांचवें नंबर पर श्रेयस अय्यर को मौका मिला है और इनका प्रदर्शन पिछले मैच में कुछ खास नहीं रहा है। तो अब देखना होगा कि इस मैच में वह कैसा प्रदर्शन करते हैं और भारतीय टीम के लिए एक अच्छी पारी खेल पाते हैं या नहीं। और वहीं छठे नंबर पर केएस भरत की जगह ध्रुव जुरेल को मौका दिया जाएगा, जो एक विकेट कीपर बल्लेबाज हैं और इनका घरेलू क्रिकेट में काफ़ी शानदार प्रदर्शन रहा है, इसलिए भारतीय टीम में इनको खेलने का मौका दिया गया है। अब देखने वाली बात यह है कि यह अपने डेब्यू मैच में कुछ कमाल कर पाते हैं या नहीं। तो वहीं सातवें नंबर पर एक बार फिर से रविंद्र जडेजा को मौका मिला है, जो पहले टेस्ट मैच में काफी शानदार प्रदर्शन किए थे। और आठवें नंबर पर अक्षर पटेल की जगह कुलदीप यादव को खेलने का मौका मिला है, क्योंकि पहले टेस्ट मैच में अक्षर का कुछ खास प्रदर्शन देखने को नहीं मिला था, इसलिए उनकी जगह कुलदीप यादव को खेलने का मौका मिला है। अब देखने वाली बात यह है कि कुलदीप यादव अच्छा प्रदर्शन कर पाते हैं या नहीं। तो वहीं 9वें नंबर पर रवि बिश्नोई को मौका मिला है, जो शानदार प्रदर्शन कर रहे हैं और अच्छी लय में गेंदबाजी कर रहे हैं। 10वें नंबर पर जसप्रीत बुमराह खेलते हुए नजर आएंगे, जो पहले टेस्ट मैच में काफी धारदार गेंदबाजी किए थे, इंग्लैंड टीम को काफी परेशान किए थे अपनी गेंदबाजी से। तो देखना होगा दूसरे मैच में भी इतना ही धारदार गेंदबाजी कर पाएंगे या नहीं। तो वहीं 11वें नंबर पर मोहम्मद सिराज को खेलने का मौका मिला है और इनसे पहले टेस्ट मैच में ज़्यादा गेंदबाजी नहीं कराया गया था, लेकिन दूसरे टेस्ट मैच में इनसे अच्छे प्रदर्शन की उम्मीद होगी भारतीय टीम को। तो देखना होगा यह 11 खिलाड़ी इंग्लैंड को दूसरे टेस्ट मैच में हरा पाएगी या नहीं। अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं।